हेलो एवरीवन, तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड यानी कि दोस्तों बेल कंपनी की ओर से यहाँ पर अप्रेंटिस ट्रेनिंग के लिए वॉक इन सिलेक्शन कराया जा रहा है दोस्तों। यानी कि दोस्तों आपका रिटन टेस्ट जो है सबसे पहले यहाँ पर लिया जाएगा अगर आप यहाँ पर वन ईयर की अप्रेंटिस ट्रेनिंग के लिए जाना चाहते हैं तो। जब रिटन टेस्ट में आपकी परफॉर्मेंस अच्छी रहेगी तो ही जाकर दोस्तों आपको यहाँ पर अप्रेंटिस करने का मौका मिल सकता है। थोड़ा सा हम नीचे स्क्रॉल करते हैं, नीचे यहाँ पर कंपनी के बारे में लिखा गया है। जैसे कि दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हो कि भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड यानी कि दोस्तों जो बेल कंपनी है ये एक multi product, multi unit, Navratna PSU और इंडियाज़ की प्रीमियर प्रोफेशनल इलेक्ट्रॉनिक्स कंपनी है जो कि मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंडर में आती है। अब ये जो कंपनी है दोस्तों क्या-क्या मैन्युफैक्चर करती है देख सकते हो। State of the art electronics product and system ये मैन्युफैक्चर करती है, तैयार करती है आर्मी के लिए, नेवी के लिए और एयरफोर्स के लिए। इसके अलावा जो बेल कंपनी है ये इलेक्ट्रॉनिक्स वोटिंग मशीन जिसको हम बोलते हैं ईवीएम, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन जो है इसको भी बेल कंपनी मैन्युफैक्चर करते हैं ये लोग। और टेलीकॉम प्रोडक्ट्स वगैरह ये भी मैन्युफैक्चर करते हैं, वेंटिलेटर्स को भी ये मैन्युफैक्चर करते हैं और इसके अलावा भी कई सारी चीज़ों को ये तैयार करते हैं, मैन्युफैक्चर करते हैं। दोस्तों जो बेल बेंगलुरु कॉम्प्लेक्स यानी बेल बेंगलुरु कॉम्प्लेक्स जो है ये वॉक इन सिलेक्शन यहाँ पर आ, कराने जा रहे हैं। ये वॉक इन सिलेक्शन करा, कराने जा रहे हैं आईटीआई कैंडिडेट्स के लिए for one year apprentice training, यानी वन ईयर की अप्रेंटिस ट्रेनिंग के लिए ये वॉक इन सिलेक्शन यहाँ पर कराने जा रहे हैं। अब वॉक इन सिलेक्शन यानी रिटन टेस्ट देने के लिए आपको कौन सी जगह पर जाना होगा, तो नीचे आप यहाँ पर देख सकते हो centre for learning and development Jalahalli Bengaluru five six double zero one three ये सेंटर रहेगा। छब्बीस अक्टूबर 2023 डेट रहेगी दोस्तों, जिसमें अगर आप इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक ट्रेड से आपने अगर अपनी अपना जो कोर्स है आईटीआई कोर्स आपने कंप्लीट किया है तो आप 26 अक्टूबर 2023 को सुबह के साढ़े नौ बजे जो यहाँ पर सेंटर बताया गया है यहाँ पर वॉक इन सिलेक्शन के लिए जा सकते हैं। इस तरीके से नेक्स्ट नेक्स्ट आप यहाँ पर सेंटर देख लीजिए। 27 अक्टूबर 2023 को फिटर ट्रेड वाले और कोपर ट्रेड वालों को बुलाया गया है, सेम टाइम सुबह के साढ़े नौ बजे। नेक्स्ट आप यहाँ पर देख लीजिए दोस्तों 28 अक्टूबर 2023 को इलेक्ट्रीशियन और ईपी ट्रेड वालों को सेम सुबह के साढ़े नौ बजे यहाँ पर वॉक इन सिलेक्शन के लिए बुलाया गया है।
दोस्तों सिलेक्शन जो है ये आपका रिटन टेस्ट में, जैसे मैंने आपको बताया कि रिटन टेस्ट जो आपका लिया लिया जाएगा उसमें जो परफॉर्मेंस आपकी रहेगी उसी बेसिस पर आपको यहाँ पर सेलेक्ट किया जाएगा। नीचे यहाँ पर एलिजिबिलिटी में देख सकते हो कि जो भी जो भी कैंडिडेट कर्नाटका रीजन से बिलोंग करता है वही यहाँ पर एलिजिबल हैं दोस्तों। कैंडिडेट फ्रॉम कर्नाटका रीजन और ओनली एलिजिबल, वही कैंडिडेट जो कर्नाटका रीजन के हैं वही यहाँ पर एलिजिबल हैं वॉक इन सिलेक्शन के लिए। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट देख लीजिए कि जो आपने आईटीआई की है दोस्तों, यानी जो आपने कोर्स कंप्लीट किया है ये एक एक दो हज़ार उन्नीस को कंप्लीट होना चाहिए या फिर उसके बाद, उसके बाद यानी कि दोस्तों 2020 में अगर आपने किया है या 2021 में किया है इस तरीके से, लेकिन इससे पहले का आपने नहीं किया होना चाहिए, यानी एक एक दो हज़ार उन्नीस से पहले का आपका कोर्स कंप्लीट नहीं होना चाहिए। जैसे दो हज़ार अठारह हो गया है ना, तो 2018 वाले एलिजिबल नहीं है यहाँ पर वॉक इन सिलेक्शन के लिए। इस तरीके से आपको समझना है। या फिर दोस्तों अगर आप फाइनल सेमेस्टर में हैं या फिर फाइनल ईयर में हैं या फिर अभी तक आपका रिजल्ट जो है ये अवेटिंग में है, अभी तक आपका रिजल्ट नहीं आया है, तो भी आप यहाँ पर एलिजिबल नहीं है वॉक इन सिलेक्शन के लिए। अब एज लिमिट क्या रखी गई है देख सकते हो, आपकी एज जो है 21 ईयर्स, 21 साल से ज़्यादा आपकी एज नहीं होनी चाहिए। इसके अलावा अगर आप यहाँ पर किसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपको एज में फर्दर रिलैक्सेशन भी देखने को मिल जाएगा, जो आप यहाँ पर देख भी सकते हैं दोस्तों। अब थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल होने के बाद आप यहाँ पर देख लीजिए फॉलोइंग are the documents, यानी ये नीचे डॉक्यूमेंट्स बताए गए हैं जो आपको दिखाने हैं ओरिजिनल में दोस्तों। जब आप फॉर वेरिफिकेशन, वेरिफिकेशन के लिए सिलेक्शन सेंटर्स में आपको ये ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स दिखाने पड़ेंगे। क्या क्या, टेंथ का मार्क्स कार्ड हो गया, आधार कार्ड हो गया, आईटीआई ओरिजिनल मार्कशीट हो गई दोस्तों, S C S T O B C certificate, मतलब अगर आप किसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपको ये कैटेगरी सर्टिफिकेट भी दिखानी है। अब नीचे देख लीजिए कि फैसिलिटी क्या-क्या मिलेगी दोस्तों, या अगर आप यहाँ पर ट्रेनिंग के लिए सेलेक्ट होते हैं तो सबसे पहले आपको हर महीने दस हज़ार तीन सौ तैंतीस रुपये मिलेंगे दोस्तों अगर आप EP, fitter, electrician and electronics mechanic trade से आते हैं। और अगर आप कोपा ट्रेड से आते हैं, यहाँ पर देख लीजिए कोपा ट्रेड से अगर आप आते हैं तो नौ हज़ार एक सौ पचासी रुपये जो है पर मंथ आपको मिलेगा। आ, पूरी की पूरी ट्रेनिंग के दौरान दोस्तों आपको मिलेगा, यानी 12 महीने की ट्रेनिंग है तो पूरे के पूरे 12 महीने आपको ये stipend भी मिलेगा। और इसके अलावा सब्सिडाइज कैंटीन रहेगी आपकी। सब्सिडाइज कैंटीन का मतलब क्या होता है दोस्तों? आ, मतलब आपको कैंटीन में मान लीजिए कि बाहर आपको सौ रुपये की प्लेट मिलती होगी खाने की सौ रुपये की प्लेट मिलती है let us suppose, तो अंदर आपको कैंटीन में कैसे मिलेगी, साठ रुपये तक मिलेगी। इस तरीके से थोड़ा डिस्काउंट होगा, थोड़ा कम होगा मतलब। तो यहाँ पर देख सकते हो सब्सिडाइज कैंटीन, ट्रांसपोर्ट और अकोमोडेशन रहेगा आउट स्टेशन कैंडिडेट्स के लिए, out station candidate only on chargeable basis, chargeable basis लेकिन ये रहने वाली, यानी आपसे पैसा तो लिया जाएगा, थोड़ा कम लिया जाएगा। और इसके अलावा दोस्तों बेल के हॉस्पिटल में आप यहाँ पर फ्री में चेकअप चेकअप वगैरह भी करा सकते हैं। और नीचे फिर यहाँ पर लिखा गया है कि अगर आप सभी एलिजिबिलिटी कंडीशंस को, सभी क्राइटेरिया को अगर आप फुलफिल करते हैं तो आप यहाँ पर अपीयर हो सकते हैं सिलेक्शन के लिए एट कहाँ पर, centre for learning and development Jalahalli Bangalore five six double zero one three, इस जगह पर आप यहाँ पर वॉक इन सिलेक्शन के लिए जा सकते हैं दोस्तों। जाते टाइम दोस्तों आपको यहाँ पर कोई भी ट्रैवलिंग अलाउंसेज इनकी ओर से बाद में या पहले नहीं मिलने वाला है, अपने ही खर्चे पर आपको जाना पड़ेगा। जो भी सेलेक्टेड कैंडिडेट होंगे उनकी जो लिस्ट होगी ये पब्लिश करेंगे बेल की वेबसाइट के ऊपर। और इसके अलावा यहाँ पर लिखा गया है कि किसी भी फर्दर क्लेरिफिकेशन के लिए आप कांटेक्ट कर सकते हैं एचआर को। यहाँ पर एचआर का फ़ोन नंबर बताया गया है और एचआर की ईमेल आईडी भी यहाँ पर प्रोवाइड की गई है, तो आप यहाँ पर इनको कांटेक्ट करना चाहते हैं तो कांटेक्ट कर सकते हैं दोस्तों। दोस्तों मैं होप करता हूँ आपको सारी चीज़ें जो हैं वो क्लियर हो चुकी होंगी। So thank you very much.